नमस्कार दोस्तों, डिजिटल साहे थे यूट्यूब चैनल पर एक वार फिर से आप सुभी का बहुत स्वागत थे दोस्तों, आज का वीडियो का टॉपिक है पी-एम किसान समान धी योजना 2022-23 के अंतरगत जो 11-23 लाभारतियों को मिलना था इसी के विसाय में तो दोस्तों, आज जो है, अब जो है, मैंने जितने भी विडियो बनाये थे, उसमें बताये थे कि दोस्तों, जून के अंतर तक सभी लाभारतियों को, जो 11-23 की रासी है, वो मिल जाएगी तो दोस्तों, इसी के तहट जो है, अब ऑफिसिली खोजना हो चुकी है 31 मैं 2022 को दोस्तों, PM किसान समान निधी, उजना ग्रामीन के तहट, सभी लाभारतियों को, 11-23 की रासी ट्रांसफर की जाने के, यहाँ पर घोजना हो चुकी है दोस्तों, तो यहाँ पर निउज निकल कर आ चुके है, तो सभी लाभारतियों को मैं बताना चाहूंगा, कि किस प्रकार से आप भी चेक कर सकते हैं, कि किस तारिक को यह जो रासी है, वो मिले की तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं, कि Beneficiary Extranet 31 में 2022 यहाँ पर ओफिसेली लिख दिया गया है, और यहाँ पर जैसे हम लोग सर्च करेंगे, PM किसान सम्मान निधी, 11th installment, Google पर तो क्या निकल कर आता है, वो मैं आप लोग को यहाँ पर दिखा देता हूं, दोस्तों तो जैसे हम लोग PM किसान सम्मान निधी, योजना, 11th installment date 2022 जैसे हम लोग टाइप करते हैं और Go पर क्लिक करते हैं, तो हमारे सामने दोस्तों देख सकते हैं कि कौन सी date निकल कर आती है, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, the central government could release the 11th PM किसान installment on 31st according to media reports, provisional reports had suggested why the government will release the funds on 14, 2022, step 1, you will need, first need to visit the official website of PM किसान सम्मान निधी, officially हो चुकी है, इससे पहले जो 14 माई को, जो date है, वो निर्धारित की गई थी, लेकिन बाद में इसे change करके 31 में कर दी गई है, तो दोस्तों अब सभी लाभातियों को, जो PM किसान सम्मान निधी, योजना के लाभाति है, सभ और चैनल को सबस्क्राइब करें, धन्यवाद